आज फिर मैं लेके आ गई हूँ कुछ tips and tricks. आज की जो tips हैं वो सारी किचन से रिलेटेड हैं। इससे आपके किचन के काम सारे बहुत जल्दी और इजीली हो जाएँगे और समय की बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगी। तो इन tips को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सी tips आपको अच्छी लगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। काम तो सभी करते हैं, बस tips से क्या हो थोड़े ईजी हो जाते हैं और जल्दी हो जाते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल पर आपको vlogs, tips and tricks, recipe सारी चीज़ें देखने मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट कर। फर्स्ट टिप है, जब भी हम बेसन वगैरह निकालते हैं तो इसी तरीके के डिब्बे में रखते हैं और जब चम्मच से निकालते हैं तो डब्बे का मुंह छोटा होने की वजह से ना हमारा हाथ इजीली अंदर नहीं जाता और बेसन निकालने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो इसके लिए एक टिप है, आपको क्या करना है, और आपका हाथ भी गंदा हो जाता है जब आप उसमें अंदर ज़बरदस्ती डालते भी हैं तो हाथ भी गंदा हो जाता है। तो इसके लिए एक टिप है, आपको क्या करना है, एक विस्कर लेना है, सब हम सभी के घरों में मिल जाता है, इससे दही वगैरह फेंटते हैं। तो ये आपके घर में अगर है तो इसका यूज़ करना है। तो आपको क्या करना है, बेसन के डब्बे में इस तरीके से अंदर की तरफ इसको दबाना है, प्रेस करना है। उसके बाद इसको थोड़ा सा घुमाना है। जब आप घुमाएंगे तो आपको जितना बेसन चाहिए उतना बेसन इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने बेसन ले लिया है, तो देखिए कितना ईजीली बेसन निकल आया है। और इसी की हेल्प से हम इसे छान लेंगे तो जल्दी छन भी जाता है। इससे प्लेटफॉर्म भी गंदा नहीं होता और आपके हाथ भी गंदे नहीं होते। तो अगर टिप अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है, जब हम कढ़ी वगैरह बनाते हैं तो जब बेसन को घोलते हैं तो उसमें ना बहुत ज़्यादा लम्स और गुटले बन जाते हैं और उनको हमें फेंटने के लिए हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जब हम चम्मच वगैरह से उसको फेंटते हैं ना तो टाइम लग जाता है। तो आपको क्या करना है, विस्कर की हेल्प से इसको फेंटना है। आप कितना भी बेसन लें, कितनी भी कढ़ी के लिए बनाएं, इससे ईजीली फिट जाता है। इसमें एक भी लम्स, एक भी गुठली नहीं होती है। आप कितना भी मतलब जैसे बेसन आपने डाल दिया पतीले में या जो छाछ है वो डाल दिया, उसके बाद कितनी भी देर छोड़ दें, अगर आप इससे फेंटेंगे ना तो इससे एक भी लम्स नहीं आएगा और ज़रा भी गुठली नहीं बनेगी। तो इस टिप को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। जब भी आप कढ़ी वगैरह बना रहे हैं या घोल बना रहे हैं किसी भी चीज़ का, तो इससे आप फेंट सकते हैं, एक भी लम्स नहीं आता और बहुत ही जल्दी फिट जाता है। तो ये टिप अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है, जब जब भी हम एल्युमिनियम की कढ़ाई में सब्जी वगैरह बनाते हैं या उसमें कुछ खाना पकाते हैं तो क्या होता है ना, उसकी शाइन चली जाती है और उसमें कालापन आ जाता है। ऐसे ही आपने नोटिस किया होगा कि जब भी कुकर में आलू वगैरह उबालते हैं तो वो एकदम से काला हो जाता है, उसकी शाइन चली जाती है। तो उसको साफ़ करने के लिए एक बहुत ही ईजी और सिंपल सा ट्रिक लेके आ गई हूँ। आपको क्या करना है, आपके घर में जो भी नमक है आप जो यूज़ करते हैं वो नमक ले लेना है और थोड़ा सा नमक आपके जो एल्युमिनियम की कढ़ाई या कुकर है उसमें इस तरीके से डाल देना है। इसके बाद आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर दें, उसके बाद पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें। बट मैं आज इसको डायरेक्ट साफ़ करके दिखाऊंगी तो आप देखेंगे कि कढ़ाई में कितनी अच्छी सी शाइन आ जाती है। जो भी साबुन आप बर्तन साफ़ करने के लिए यूज़ करते हैं उसको ले लेना है, या जो भी लिक्विड सोप यूज़ करते हैं उसको ले लेना है और इस तरीके से लेना है लोहे का जूना। तो यहाँ मैंने इसको बॉटल में लगा के रखा है जिससे कि हाथ मेरे काले ना हो।
तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है, जो भी सोप है उसको ले लेना है, थोड़ा सा नमक डाल देना है। अब आप अपनी कढ़ाई को इस तरीके से साफ़ करेंगे तो आपकी कढ़ाई में एकदम से अलग सी शाइन आ जाएगी और जितनी भी गंदगी है, जितना भी कालापन है, वो एकदम से साफ़ हो जाएगा। नॉर्मली जब हम क्या करते हैं, खाना वगैरह बनाते हैं तो एल्युमिनियम के जो बर्तन होते हैं, कुकर या कढ़ाई, उसको साफ़ कर देते हैं। तो जो सब्ज़ी के निशान, ऑयल के निशान होते हैं, वो तो क्लीन हो जाते हैं, बट जो उसकी शाइन होती है ना, वो चली जाती है, उसमें कालापन सा आ जाता है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा नमक डाल के और सोप से इस तरीके से अपनी कढ़ाई या कुकर को साफ़ करेंगे तो आपकी कढ़ाई में एक अलग सी चमक आ जाएगी और कुकर में एकदम नया जैसा हो जाएगा। तो इस तरीके से इस टिप से आप अपने बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद इसको साफ़ पानी से अच्छे से धो दें और जो भी स्क्रबर है उसको थोड़ा सा लगा दें, क्योंकि हमने इसको साफ़ किया है ना तो इसमें थोड़ा सा कालापन रह जाता है। तो आप एक स्क्रबर की हेल्प से ऐसे ही विदाउट साबुन वगैरह इसको क्लीन कर सकते हैं। तो इस तरीके से अब से आपके बर्तन एकदम से चमकने लगेंगे और ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता, हल्के हाथ से क्लीन करना है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कढ़ाई एकदम से चमक गई है। तो इस तरीके से आप डेली करेंगे तो वो काली नहीं पड़ेगी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है हमारा, जब भी हम आलू वगैरह उबालते हैं तो जब गर्म होते हैं तो उनको फोड़ना थोड़ा टफ होता है, तो हम लोग कटोरी से या ग्लास से फोड़ते हैं। बट आज मैं एक नया तरीका लेके आ गई हूँ। आपको क्या करना है, जो भी आपके यहाँ विस्कर है उसकी हेल्प से आलू को फोड़ते हैं। जब आलू का हलवा वगैरह बनाना होता है तो उसको बहुत ही बारीक करना होता है, तो आप इसकी हेल्प से आलू को एकदम से बारीक भी कर सकते हैं और अच्छे से फोड़ भी सकते हैं। और नेक्स्ट टिप है, इस तरीके के आपके घर में फोक कांटे वाला चम्मच होगा ही, उसका यूज़ करना है। इससे भी आलू अच्छे से फूट जाते हैं और बारीक हो जाते हैं। बट विस्कर की हेल्प से बहुत ही बारीक हो जाते हैं और बहुत अच्छे से आप इनको फोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से जब भी आपको आलू के परांठे बनाने हैं या आलू का हलवा बनाना है तो इसकी हेल्प से इसको इजीली फोड़ सकते हैं आलूओं को और बहुत ही बारीक सा इनका पेस्ट बना सकते हैं। तो इससे आपके आलू के परांठे भी बहुत अच्छे बनेंगे और आपके हाथ भी नहीं चलेंगे और जल्दी से ये ठंडे भी हो जाते हैं, जिससे कि आप इसको मसाला मिलाने में भी ईजी रहता है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे आलू एकदम से बारीक हो गए हैं। तो इसकी हेल्प से आप अपने घर के काम बहुत जल्दी कर सकते हैं। आलू भी जल्दी फूट जाते हैं और इनको आपको वेट भी नहीं करना कि इनको ठंडा करना है उसके बाद आप फोड़ेंगे। तो आप जो कांटे वाला चम्मच है या विस्कर है इसकी हेल्प से इजीली आलूओं को मैश कर सकते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा इसमें फंस जाता है तो स्पून की हेल्प से आप उसको निकाल दें। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट टिप है, तो जब भी हम आलू वगैरह के पराठे बनाते हैं तो प्याज जब कट करते हैं तो वो लंबे स्लाइसेस में कट करते हैं, तो वो थोड़ा मोटा सा कट जाता है। तो आप देखेंगे मैं इससे कट करके आपको दिखाऊंगी, जो आप चाकू से जब कट करते हैं उसमें थोड़ा टाइम भी लगता है और थोड़े मोटे भी करते हैं। आप कितनी भी कोशिश कर लो कि पतले काट लें बट नहीं होता। तो यहाँ मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए मैं जब कट कर रही हूँ तो इसमें टाइम भी लग रहा है और कितना मोटा प्याज कट रहा है। तो ये देखिए इस तरीके से। तो इसके लिए एक टिप है, जब भी आप आलू के पराठे बनाएं या कोई भी आप चीला वगैरह बना रहे हैं उसमें आपको प्याज डालना है तो इसकी हेल्प से जब स्लाइस में कट करें तो आपको क्या करना है, जो पीलर है आलू वगैरह छीलते हैं उसको ले लेना है। इसकी हेल्प से आप जब प्याज को कट करेंगे तो आपका प्याज एकदम से बारीक और बहुत ही जल्दी कट जाता है। तो आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। तो यहाँ देखिए कितना फ़र्क है। ये जो प्याज हमने चाकू से काटा है, मैंने उसको बहुत ज़्यादा फाइनली चॉप करने की कोशिश की थी, फिर भी वो इतना मोटा कटा था और जब हम पीलर से कट कर रहे हैं तो वो देखिए कितने पतले पतले स्लाइसेस आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप प्याज को बहुत ही जल्दी और बहुत ही पतला कट्स कर सकते हैं। तो आप ये वा, एक ये वाला जो टिप है एक बार ट्राई ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका प्याज भी इतना पतला कटा है या नहीं। तो टिप अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है आटे को लेकर, बहुत ही छोटा सा टिप है। मोस्टली लोग जानते भी होंगे, जो नहीं जानते हैं उनके लिए है। तो आप जब भी पूड़ी या पराठे बना रहे हैं तो उसके लिए आटा लगाएं तो आपको क्या करना है, उसमें एक चीज़ ऐड करनी है। तो आपको क्या करना है, जो दूध की मलाई होती है ना, नॉर्मली सभी के यहाँ दूध आता है और उसमें मलाई पड़ती है जब हम गर्म करते हैं, तो वही मलाई लेनी है। दो चम्मच मलाई लेनी है, दो चम्मच दूध लेना है। उसके बाद इसको मिक्स कर देना और हाँ, इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दें। जितना आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक खाते हो, थोड़ा ही नमक ऐड करना है, ज़्यादा नहीं। तो जैसे इसमें दो पिंच नमक ऐड कर दें इतने आटे में, उतना ही नमक लेना है। उसके बाद मैं इस चम्मच को क्लीन कर दूंगी और हाँ, हाथों को वॉश कर लें अच्छे से जब भी आटा लगाएं। तो यहाँ मैंने हाथों को तो वॉश करके ही रखा था। उसके बाद जब आटा लगाएं तो ये देखिए मलाई को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसको गूँथ लेंगे। इसके बाद जब इसके पूड़ी या पराठे बनाएंगे तो आपके पूड़ी पराठों में एक अलग सा ही टेस्ट आएगा और बहुत ही सॉफ्ट मुलायम आटे बन मतलब जो पराठे हैं वो बनेंगे और पूड़ियाँ भी बहुत नरम और सॉफ्ट बनेंगी। जब भी आप ट्रैवलिंग में कहीं जाएं तो इसी तरीके से पूड़ी के लिए आटा लगाएं तो जो आपकी पूड़ियाँ हैं बहुत ही नरम और बहुत ही टेस्टी बनेंगी। तो इस टिप को फॉलो करके आप ज़रूर देखिएगा और सच मानिएगा जो आपका रोटी और पराठों का टेस्ट है वो दोगुना हो जाएगा। तो जब भी आलू के पराठे बनाएं तो इस तरीके से आटा लगा रहे हैं और आटा जब भी पराठे के लिए लगाएं आलू के पराठे तो थोड़ा सॉफ्ट लगाएं, इससे पराठे बहुत अच्छे बनेंगे। तो नेक्स्ट टिप है हमारा, तो आपको लेना है एक रुमाल। तो रुमाल लेना है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है थोड़ा सा नमक। तो यहाँ मैंने ले लिया थोड़ा सा नमक, जो भी नमक आप यूज़ करते हैं वो नमक ले लेना है। तो यहाँ हम लोग सेंधा नमक खाने में यूज़ करते हैं वो ले लिया। उसके बाद क्या करना है, दो चम्मच लेना है अजवाइन। तो यहाँ अजवाइन लेना है, उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने यहाँ नमक और अजवाइन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस रुमाल की हमें बना लेनी है एक छोटी सी पोटली। तो यहाँ मैं बना लूँगी इसकी पोटली। आप चाहें तो इसको बांध भी सकते हैं, नहीं अगर बांधने में नहीं आ रहा है तो आपके घर में रबड़ बैंड होगा ही, रबड़ बैंड का यूज़ करना है। तो यहाँ मैंने इस तरीके से इसमें रबड़ बैंड बांध दिया और इसकी एक पोटली बनानी है। तो इसका क्या यूज़ है वो मैं बताती हूँ आपको आगे। तो यहाँ ये पोटली बन गई। उसके बाद क्या करना है, कुकर में जब भी आप खाना वगैरह बनाते हैं या तवे पर रोटी बनाने जा रहे हैं, उससे पहले जब तवा गर्म हो जाए उसके ऊपर इस पोटली को रख देना है। जैसे कि ये कुकर है तो यहाँ कुकर के ऊपर मैंने रख दिया। और हाँ, ये ध्यान रखें जब भी आप कुकर पर रख रहे हैं तो उसमें सीटी ना आए।
बस हमें इसको गर्म करना है, इसमें ज़रा भी मॉइस्चर नहीं आना है। तो जब भी आप कुकर पे रखें तो ये ध्यान थोड़ा सा दीजिएगा कि उसमें सीटी ना आए या फिर आप तवी पर ही इसको रख सकती हैं। तो मैं एक और टिप बताऊँगी कि किस तरीके से आप इसको रख सकते हैं जिससे कि इसमें मॉइस्चर ना जाए। तो इस तरीके से रख लेना है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो जैसे छोटे बच्चे होते हैं या बड़े बच्चे होते हैं, गैस बन जाती है तो पेट में दर्द होता है तो उसके लिए या ऐंठे जैसा होता है तो उसके लिए आपको जब भी बच्चों के पेट में इस तरीके से टाइट हो जाए या दर्द हो तो ये पोटली बनाकर इससे सिकाई करेंगे तो बच्चों का जो पेट है वो मुलायम हो जाएगा और पेट का दर्द भी बंद हो जाएगा। तो इसी तरीके से बस हल्का ज़्यादा गर्म नहीं करना है कि जलने लगे, बस इतना है कि बच्चा सह सके, आप सह सकें। तो दूसरा टिप क्या है, जब भी आप खाना बनाने के बाद जो गैस है बंद कर देते हैं तो जो उसका बर्नर गर्म रहता है तो खाना बनाने के तुरंत बाद जब बर्नर गर्म है इसी तरीके से इस पोटली को रख दें तो वो दो तीन मिनट इस तरीके से रखे रहने दें तो जो पोटली है वो अच्छे से गर्म हो जाएगी, जो अजवाइन और नमक है वो अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद इससे सिकाई करें तो इससे आपके पेट का दर्द, कितना भी पुराना पेट का दर्द है या पेट टाइट रहता है, उससे बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो इस टिप को फॉलो कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना जिससे कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप ऐसे ही वीडियोस और ब्लॉग्स देखते रहें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care.